दिल्ली में AIIMS साइबर अटैक के बाद बंद हुए ऑनलाइन अपॉइंटमेंट की सुविधा एक बार फिर से शुरू हो गई है और इसी के साथ ही मामले में सीबीआई की एंट्री भी हो चुकी है। जी हां, दरअसल दिल्ली के AIIMS के सर्वर पर साइबर हमले में दिल्ली पुलिस ने इंटरपोल के जरिए चीन के हैकरों के बारे में जानकारी मांगी है। इसके लिए दिल्ली पुलिस ने सीबीआई को लेटर लिखा है और इस पत्र में दिल्ली पुलिस ने मेल को लेकर आईपी एड्रेस के बारे में जानकारी मांगी है। आपको बता दें, इस मामले में न्यूज एजेंसी एएनआई ने सूत्रों का हवाला देते हुए बताया कि दिल्ली पुलिस के आईएफएसओ ने सीबीआई को पत्र लिखकर चीन और हांगकांग में हेनान से ईमेल आईडी और आईपी पतों के बारे में इंटरपोल से जानकारी इकट्ठा करने के लिए कहा है, जिनका इस्तेमाल साइबर हमले के लिए किया गया था। आपको बता दें, AIIMS के सर्वर पर 23 नवंबर को रैंसमवेयर अटैक की घटना के बाद ऑनलाइन अपॉइंटमेंट की सुविधा बंद कर दी गई थी, लेकिन मामले की जांच के बाद सुविधा शुरू कर दी गई है और कई विभागों का स्लॉट भर चुका है और इसी की वजह से अपॉइंटमेंट के लिए 20 दिन से लेकर करीब डेढ़ महीने की वेटिंग है। और अगर आपको भी AIIMS जाने की जरूरत है तो बिना देर किए जल्द अपॉइंटमेंट लें, क्योंकि लाइन काफी लंबी है।